कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी ग्रोथ पर सर्दी गर्मी का कोई भी ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं पड़ता और डॉर्मेंसी में भी ये पौधे बहुत ही हेल्दी ग्रोथ करते हैं। और इसके अलावा इन पौधों को आप साल के 12 महीने तीन सौ पैंसठ दिन आप इन पौधों की कटिंग को ग्रो करें। इन पौधों की कटिंग बहुत ही आसानी से और फास्ट ग्रो करती है। Hello friends, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कि दिसंबर के महीने में भी जब चाहें आप इन पौधों को कटिंग से ग्रो करके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स ले सकते हैं। इन पौधों की कटिंग बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाती है। और आज की वीडियो पूरी अपडेट के साथ से शेयर करूंगी, तो प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है बेबी सनरोज का प्लांट। ये एक परमानेंट सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसमें छोटे-छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं। और बेस्ट पार्ट ये है, ये पौधे की कटिंग आप साल के बारह महीने तीन सौ पैंसठ दिन भी ग्रो करेंगे, ये पौधे बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये मैंने एक इसे एक टूटी हुई बास्केट में मैंने इसकी कुछ कटिंग्स लगा दी थी। अब आप उसकी ग्रोथ भी चेक कर सकते हैं और आप ये देख ही सकते हैं सर्दियों में भी इन पौधों की ग्रीनरी कितनी मेंटेन है। और इसके अलावा फ्रेंड्स, ये पौधे छोटी-छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं और इसकी ब्रांचेस जो है वो लटक रही थी, सो मैंने सोचा इसी पौधे से मैं इसकी कुछ कटिंग को कट करके मैं दोबारा से इनको ग्रो करूंगी। इसी तरह से हम कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें जिनकी कटिंग को ग्रो करके हम डिफरेंट डिफरेंट वेज में उनको लगा सकते हैं। छोटे कंटेनर में लगाएं, हैंगिंग बास्केट में लगाएं, किसी वेस्ट में लगा दीजिए, पौधे बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इस वाले पॉट में मैंने मिट्टी जो है वो पहले ही डाल दी है। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग आप दो से ढाई इंच की ले लीजिए, नीचे की लीव्स को हटा दीजिए और एक से दो नॉड एरिया आप इसे मिट्टी में दबा दीजिए। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग आप चाहे तो सिंपल गार्डन सॉइल में या फिर रेत में भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो मिट्टी मेरी जो है वो सर्दियों की वजह से मॉइस्ट थी, इसलिए मैं इसमें वाटरिंग जो है वो नहीं कर रही हूँ। अगर आपकी मिट्टी ड्राई है तो कटिंग लगाने के बाद आप उसमें वाटरिंग जो है वो ज़रूर करें और कोशिश करें अगर आप ठंड में कोई कटिंग को ग्रो करते हैं उसके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स के लिए आप उसे थोड़ा सा ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखें, क्योंकि बड़ी शेड में रखने से हमारी जो मिट्टी है वो ऑल द टाइम गीली रहती है, जिसकी वजह से फंगस क्रिएट हो जाती है और हमारी जो मोस्टली कटिंग्स हैं वो ख़राब हो जाती है। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और नेक्स्ट ये आप इसकी अपडेट भी देख सकते हैं, ये एट प्रेजेंट इसकी अपडेट है। देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ भी चल रही है, बहुत ही तेज़ी से इसने पूरे पॉट को कवर भी कर लिया है और इसमें फ्लावरिंग जो है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप डॉर्मेंसी में भी ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा ड्रेसिना का प्लांट। और ये है ड्रेसिना की बेबी डॉल की वेराइटी है जो मेरी बड़ी फेवरेट है और ऑल द टाइम इस पौधे को कटिंग से ग्रो करती रहती हूँ। मेरे पास इस पौधे की बहुत सारी कलेक्शन जो है वो हो चुकी हुई है। तो इसकी कटिंग को ग्रो करने के लिए आप इसकी पाँच से छः इंच की कटिंग ले लीजिए और नीचे में इसका एक तिरछा 45 डिग्री का कट लगा लीजिए और किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, किसी भी रेत में लगा दीजिए, ये पौधे बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये आप ये देख सकते हैं जितने भी पॉट्स रखे हुए हैं ये सारे मैंने कटिंग से ग्रो करे हुए हैं और जिस पॉट में मैंने कटिंग लगाई थी उसकी भी कटिंग मैं आपको निकाल के मैं आपको चेक करवाती हूँ। ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छे से इसकी जड़ें जो है वो बन चुकी हैं। हालांकि मैंने जो ब्रांच इसकी लगाई थी वो रफली ही मैंने कट करके मैंने लगा दी थी और मैंने एक या दो कटिंग्स नहीं लगाई थी, मैंने ढेरों कटिंग्स लगाई थी। और अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं एक पौधे से किस तरह से हमने फ्री के इतने ढेर सारे प्लांट जो है वो बना लिए हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है वंडरिंग ज्यू। वंडरिंग ज्यू भी एक ऐसा हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, इसकी भी कटिंग आप चाहें सर्दी गर्मी कभी भी ग्रो करें, ये पौधे बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। इन पौधों की कटिंग आप छोटी-छोटी किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, रेत में लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। चाहे तो आप इसकी कटिंग को किसी भी वेस्ट बॉटल में थोड़ी सी मिट्टी भरकर आप इसकी छोटी-छोटी ढाई से तीन इंच की कटिंग आप इसको मिट्टी में गाड़ दीजिए, बहुत ही जल्दी ये पौधे ग्रो भी हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी ये पौधे फैलते चले जाते हैं और देखने में भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम दिसंबर की ठंड में लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है मोस्ट हार्डी अखलीफा का प्लांट और ये देख सकते हैं कितना बुशी प्लांट है, कितनी अच्छी इस पौधे की ग्रोथ चल रही है और इस पौधे को मैंने थोड़ा सा शेड में रखा हुआ है। ये पौधा कलर भी चेंज करता है, शेड में रखेंगे तो आपको ग्रीनरी देगा और इसके अलावा अगर इन पौधों को आप थोड़ा सा धूप में रख देंगे तो इसके जितने भी जो आप पत्ते देख रहे हैं ये सारे कॉपर शेड में हो जाते हैं। तो इस तरह से ये पौधे रंग बदलते हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। आप कहीं से फ्री की इसकी कटिंग लाकर अगर आप इसे किसी मिट्टी में लगा देंगे, रेत में लगा देंगे, ये पौधे भी आठ से दस दिन में इनकी जड़ें जो हैं वो डेवलप हो जाती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसकी आ, इस, ये वाले पौधे जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये मैंने थोड़े से धूप में रखे हुए हैं और ये पौधे भी मैं इसमें से इसकी छोटी सी एक कटिंग को कट कर लेती हूँ। तो इस पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है, आप ज़रूर से ज़रूर ग्रो करें। और एक दो कटिंग जो मैंने ग्रीन वाला पौधा है जो मैंने शेड में रखा हुआ था उसका भी मैंने यहाँ पर लगा दिया था। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कितने अच्छे से उसकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हैं। मैंने एक दो कटिंग्स नहीं लगा लगाई थी, ढेरों कटिंग इसकी लगाई थी, ढेरों मैंने इसके प्लांटर जो है मैंने रेडी कर दिए हुए थे। तो इसी तरह से आप कटिंग ग्रो कर करके आप बहुत से पौधों की कलेक्शन को बढ़ा सकते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है बोट लिली। बोट लिली भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है जिसकी कटिंग आप सर्दी गर्मी जब चाहें ग्रो कर सकते हैं। इसकी ग्रोथ पे सर्दी गर्मी का कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। इंडोर लगाएं, आउटडोर लगाएं, कटिंग भी आसानी से ग्रो हो जाती है। और दूसरी तरफ ये पौधे बहुत ही जल्दी बुशी हो जाते हैं, बहुत जल्दी पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं, जिनके पौधों को डिवाइड करके भी आप बहुत सारे पौधे फ्री में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये एक फिनाइल की बॉटल है जिसमें मैंने ऑलरेडी एक छोटी सी कटिंग मैंने बोट लिली की लगाई थी, बहुत ही अच्छी उसकी ग्रोथ चल रही है। इस पौधे की छोटी छोटी कटिंग से आसानी से आप इनके नए नए फ्री में पौधे बना सकते हैं। तो इसकी मैं कुछ एक दो कटिंग जो है वो इस वाली वेस्ट में मैं लगा दूंगी। तो ये पौधे बहुत आसानी से विद इन वीक में इसकी जड़ें जो हैं वो बन बन जाती है। तो यहाँ पर नेक्स्ट इसकी अपडेट भी आप देख देख लीजिए फ्रेंड्स, इस वाले वेस्ट में मैंने जो कटिंग्स मैंने लगाई थी, अब आप ये देख सकते हैं कितनी जल्दी इसने छोटी सी फिनाइल की बॉटल को कवर कर लिया हुआ है और इसकी जो छोटी छोटी सी इसकी ब्रांचेज है वो लटकती हुई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। गमले नहीं है तो आप वेस्ट का भी रीयूज़ करके बहुत सारे फ्री के प्लांटर्स भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगला जो पौधा स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है बास्केट प्लांट, जिसे चेन प्लांट भी कहा जाता है। ये एक सकुलेंट टाइप का परमानेंट प्लांट होता है जो पूरा साल बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। अधिक ठंड हो जाती है तब इसकी लीव्स पर थोड़ी सी पिगमेंटेशन जो है वो देखी जा सकती है, बट ये पौधे भी छोटी छोटी कटिंग से आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर ये आप देखिए फ्रेंड्स, इसके मदर प्लांट से मैंने इसकी छोटी सी एक कटिंग को कट करा है, जिसे मैं इस वाले वेस्ट में मैं लगा दूंगी। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से आप किसी भी मिट्टी में, रेत में लगा दीजिए। सात से आठ दिन में इस पौधे की जड़ें जो हैं वो डेवलप हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। फ्रेंड्स, ये सात से आठ दिन की अपडेट मैं आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसकी जो जड़ें हैं वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। इसे आप छोटे कंटेनर में लगाएं, इसकी हैंगिंग बास्केट भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और अगर आपके इलाके में बड़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है तो आप इसे थोड़ा सा शेड में भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये ड्रेसिना की ग्रीन वाली वेराइटी है। ड्रेसिना की बहुत सारी वेराइटीज़ होती है फ्रेंड्स, और ये भी एक अलग तरह की वेराइटी है और ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कोई भी पाँच से छः इंच की कोई भी पेंसिल साइज़ की आप कटिंग को कट कर लीजिए फ्रेंड्स, और किसी भी रेत में लगा दीजिए, मिट्टी में लगा दीजिए, ये पौधे बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। इन पौधों के ऊपर भी इनकी जो सर्दी गर्मी का खास असर नहीं पड़ता, सर्दियों में भी ये पौधे बहुत हेल्दी ग्रोथ करते हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसके मदर प्लांट से मैंने इसकी एक कटिंग को कट करा है। नीचे की एक दो लीव्स जो वो मैं हटा दूंगी, सारी लीव्स मैं कभी भी हटाती नहीं हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसे मैं इस वाले वेस्ट में मैं लगा दूंगी। तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। हालांकि ये पौधे अगर नर्सरी से लेने जाएंगे अस्सी से सौ रुपये तक जो है वो मिल जाते हैं, बट कटिंग से आप इनको बहुत आसानी से फ्री के प्लांट जो है वो तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट इसकी मैं अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसकी ये वाली कटिंग जो निकाल के मैं आपको चेक कराती हूँ कि इसकी जड़ें बनी है या नहीं बनी है। तो यहाँ पर ये आपको इसकी छोटी सी एक रूट जो है वो आपको दिख रही होगी। तो इस तरह से आप पौधों को ठंड में भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है मनी प्लांट। मनी प्लांट भी एक मोस्ट हार्डी और एवरग्रीन प्लांट होता है। पूरा साल इस पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे से चलती है। आप इसकी कटिंग जब चाहे मिट्टी में, पानी में लगा दीजिए, ये पौधे बहुत आसानी से सात से आठ दिन में जो है वो ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, इसकी मैंने एक ब्रांच से देखिए कितनी सारी कटिंग्स बना ली हैं। ये पौधे छोटी छोटी सिंगल लीव से भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं। बस सिंगल लीव्स के साथ इसका नॉड एरिया जो है वो ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि उसी नॉड एरिया से ये कटिंग की जो जड़ें हैं वो डेवलप होती हैं। और अगर आप इन पौधों को घना ग्रो करना चाहते हैं तो इस तरह से ज़रूर ग्रो करें। सिंगल सिंगल लीव्स को आप पूरे पॉट में इसको आप मिट्टी में डाल दीजिए, बहुत ही जल्दी ये पौधे आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो इसके मैंने कुछ प्लांटर्स जो हैं वो रेडी करें जिन्हें मैं वर्टिकली लगाना चाहती हूँ। तो ये भी पौधे बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। जब चाहें दिसंबर की ठंड में भी आप इन पौधों को ग्रो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है पर्पल हार्ट का प्लांट और ये भी बहुत ही लो मेंटेनेंस और एवरग्रीन प्लांट है। पूरा साल इस पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चलती रहती है। इस पौधे की कटिंग भी आप चाहें तो सर्दी, गर्मी कभी भी लगाएँ तो ये पौधे भी बहुत आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ से मैं इसकी कुछ कटिंग्स जो है वो मैं ले लेती हूँ फ्रेंड्स और इन पौधों को आप बड़ी आसानी से वेस्ट में ग्रो करें। इसकी हैंगिंग बास्केट भी बहुत ही खूबसूरत लगती है। इवन कि इस पौधे को आप कॉम्बिनेशन में लगाएँ और बहुत ही मिनिमम प्राइस में भी आपको मिल जाता है। कहीं से फ्री की भी कटिंग्स मिल जाए तो उससे भी आप बहुत से फ्री के प्लांट जो बना सकते हैं। तो इस पौधे की कटिंग आप चाहे तो रेत में लगा दीजिए, मिट्टी में लगा दीजिए, ये पौधे बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने कुछ कटिंग थी जो मैंने इस वाले पॉट में मैंने डाल दी थी। अब मैं यहाँ पर इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, जितनी भी मैंने कटिंग्स डाली थी सबकी सब जो है वो ग्रो हो चुकी हुई हैं और ये देखिए कितने अच्छे से इसकी जो रूट्स हैं वो डेवलप हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग आप बहुत ही आसानी से दिसंबर की ठंड में भी ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सिंगोनियम प्लांट की कोई भी वैरायटी हो आपके पास, ये भी मोस्ट हार्डी और एवरग्रीन प्लांट होता है। ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से किसी भी मिट्टी में लगा देंगे फ्रेंड्स। चाहे आप इनकी छोटी सी कटिंग सिंगल लीव से भी लेकर नॉड एरिया से लेकर आप इसे पानी में डाल देंगे, विद इन वीक में पौधे की जड़ें जो हैं वो डेवलप हो जाती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसकी मदर प्लांट से इसकी एक छोटी सी कटिंग को मैं कट कर देती हूँ, क्योंकि इसकी ब्रांचेस जो हैं फ्रेंड्स वो कुछ लेगी सी हो चुकी हुई हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, बस एक छोटी सी कटिंग भी आप इसकी किसी भी मिट्टी में लगा देंगे तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। बस इसका ये नॉड एरिया जो है वो आप इसको मिट्टी में दबा देंगे तो ये पौधे बहुत जल्दी जो है वो ग्रो हो जाते हैं। तो इसकी छोटी सी कटिंग को जैसे कि ये देख ही सकते हैं, मैंने इसे इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दिया है। नेक्स्ट इसकी मैं अपडेट भी आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देती हूँ। तो जो कटिंग मैंने इस वाले वेस्ट में मैंने लगाई थी उसकी जड़ें देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये देखिए, इसकी हल्की सी एक छोटी सी रूट्स आपको दिख रही होगी। तो ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से चार से पाँच दिन में ग्रो हो जाती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये है अल्टरनेंथेरा का प्लांट और मेरे पास इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ हैं। जैसे कि स्क्रीन पर ये आप देख सकते हैं, इसकी ग्रीन वाली वेराइटी है, दूसरी जो देख रहे हैं ये इसकी मल्टी कलर वाली वेराइटी है। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है और ये पौधे भी छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो इसकी भी मैं कुछ कटिंग जो है वो मैं कट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स आप इस पौधे की कटिंग जिस भी पॉट में लगाएंगे तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो भी हो जाती है, बहुत ही खूबसूरत भी लगती है, बहुत ही जल्दी ये पूरे पॉट को कवर कर लेती है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, इसकी मैंने कुछ कटिंग को कट करके इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दिया है। मिट्टी मेरे लिए थोड़ी सी मॉइस्ट ही रहती है, इसलिए मैं पानी नहीं डाल रही हूँ। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, जो मैंने कटिंग इस वाले वेस्ट में मैंने लगाई थी उसकी अपडेट भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितने अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हुई हैं, जिसे आप किसी भी छोटे कंटेनर में शिफ्ट कर दीजिए, हैंगिंग बास्केट में लगा दीजिए, बहुत ही जल्दी ये पूरे पॉट को कवर कर लेता है, बहुत ही अच्छी ग्रोथ इसकी चलती रहती है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है फाइकस। फाइकस भी बहुत इजी टू ग्रो और लो मेंटेनेंस प्लांट है, जिसकी कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। और ये पौधे की कटिंग आप बहुत ही आसानी से किसी भी पार्क एरिया से लाकर इसे अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। इस पौधे की कटिंग बहुत आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाती है और इसके अलावा इस पौधे की ब्रांचेस काफ़ी फ्लेक्सिबल होती हैं, तो इन पौधों को मन चाहिए आप शेप भी दे सकते हैं। तो इस यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, इस वाले वेस्ट में मैंने इसकी तीन से चार कटिंग जो थी वो डाल दी थी। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत इसकी जड़ें जो हैं वो डेवलप हुई हैं, जिसे आप मन चाही जगह पर लगा सकते हैं। एज ए बुश की तरह आप इसे ग्रो करें। इसका बॉन्साई भी बहुत ही सुंदर लगता है, इसका कार्डेक्स काफ़ी खूबसूरत होता है। तो ये पौधे आप बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स कोलियस भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट होता है, जिसकी कटिंग आप पूरा साल ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, मैंने इसकी हर एक वेराइटीज़ की कटिंग जो है वो ले ली है, क्योंकि मोस्टली कंप्लेंट्स रहती हैं कि कोलियस प्लांट जो है वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। तो उसका बेस्ट वे है कि आप इनकी कटिंग को ग्रो करते रहें और ये पौधे की कटिंग भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। आप चाहें तो दिसंबर की ठंड में भी आप इनकी छोटी छोटी तीन से चार इंच की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने इसके सभी वैरायटी की छोटी छोटी कटिंग्स बना ली है। नीचे की लीव्स को हटा के आप इसे किसी भी रेत में लगा देंगे फ्रेंड्स, चाहे मिट्टी में लगा देंगे। बस पानी का थोड़ा सा ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ओवर वाटरिंग के से इसकी जो ब्रांचेज वो गल जाती हैं, जिसके चलते बहुत ही जल्दी जो कोलियस प्लांट है वो हमारा ख़राब हो जाता है। तो ये पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है कैलनकोई। ये कैलनकोई की वेरीगेटेड वेराइटी है, तो इस पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम ग्रो कर सकते हैं। ये एक फ्लावरिंग प्लांट है जिसमें रेड कलर के फ्लावर्स ब्लूम करते हैं। तो इसके मदर प्लांट से मैं इसकी कुछ कटिंग को लेकर इस वाले पॉट में लगा दूंगी। हालांकि ये पौधे कटिंग से लीव से इजीली प्रोपोगेट हो जाते हैं, तो ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ फ्रेंड्स। जितनी भी मैंने कटिंग्स लगाई थी सबकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी हल्की हल्की सी जड़ें भी आपको दिख रही होंगी। बहुत ही आसानी से ये पौधे ग्रो हो जाते हैं और इसके फ्लावर्स जो होते हैं फ्रेंड्स वो लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। फ्रेंड्स एवरग्रीन और लो मेंटेनेंस प्लांट की लिस्ट बहुत ज़्यादा है, जिसकी कटिंग आप इस टाइम दिसंबर में ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर है डेविल बैक बोन और इसके अलावा आप लोरोपेटलम, स्वीट पोटैटो वाइन की भी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.